हाँ बच्चों, इस वीडियो में हम कैनेडी के सिद्धांत के बारे में पढ़ेंगे। नहर में पानी का वेग तथा गहराई पर अपना अनुसंधान करने के लिए कैनेडी ने अपर बारी दोआब कैनाल पर अपने परीक्षण किए थे। उसने ऐसी जगह का चयन किया जहां पिछले कई वर्षों से नहर में सिल्टिंग बिल्कुल नहीं हुई थी। कैनेडी के अनुसार बहते पानी और नहर के आधार में घर्षण होता है, जिससे एडीज उत्पन्न होती हैं। यह एडीज नहर के आधार पर उत्पन्न होती हैं और धीरे-धीरे ऊर्ध्वाधर दिशा में ऊपर उठती हैं और सतह पर आ जाती हैं। इन एडीज के कारण ही सिल्ट पानी में निलंबित रहती है और नीचे नहीं बैठती। नहर के किनारों से क्षैतिज एडीज भी उत्पन्न होती है, लेकिन क्षैतिज एडीज उत्पन्न होने के कारण इनकी सिल्ट उठने की, उठाने की क्षमता में कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। इसलिए नहर की सिल्ट उठाने की क्षमता इसकी चौड़ाई के समानुपाती होती है, ना कि गीली परिसीमा यानी वेटेड पेरीमीटर के नहीं। कैनेडी ने रिजीम गति को क्रांतिक गति से अंकित किया था और क्रांतिक गति और पानी की गहराई में निम्नलिखित संबंध स्थापित किया था। आपको स्लाइड में दिखाई दे रहा होगा, वी ओ को क्रांतिक गति उसने दर्शाया है, बराबर है सी इंटू डी की पावर एन। डी पानी की गहराई मीटर में है और एन का मान जो स्मॉल एन है उसका मान है 0.64। सी गुणांक है जिसका मान अलग-अलग तरह की मिट्टी के पे निर्भर करता है। कैनेडी के सिद्धांत पे जो सी समीकरण में इस्तेमाल हुआ है उस सी के लिए अलग-अलग मान का इस्तेमाल किया गया है और ये मान आपको इस टेबल में स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है कि अलग-अलग कैनाल सिस्टम के लिए क्या-क्या इस्तेमाल किया गया है। आप क्योंकि अलग-अलग कैनाल में अलग-अलग किस्म की रेतें होती हैं तो उसी रेत के हिसाब से सी का मान निर्धारित किया गया है।
कैनेडी के सिद्धांत में ये जितनी भी गणनाएं की गई है वह एक ही नहर पर की गई गणनाओं पर आधारित है, इसलिए केवल उन्हीं नहर के लिए यानी अपर बारी दोआब कैनाल के लिए या उसकी मिट्टी के लिए ही ये समीकरण मान्य सिद्ध हुआ है। कैनेडी ने बाद में ये अनुभव किया कि सिल्ट का ग्रेड क्रांतिक गति पर पर प्रभाव डालता है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए उसने अपने समीकरण में एक गुणांक स्मॉल एम दिया। सिल्ट ग्रेड अनुसार एम के विभिन्न मान अलग अलग आपको एक टेबल में अभी थोड़ी देर में दर्शा दिए जाएंगे। जो समीकरण आपके स्लाइड में आ रहा है वहां पर एम को क्रिटिकल वेलोसिटी रेशियो या सीवीआर माना है। मानक मोटी रेत के लिए एम का मान 1.1 से लेकर के 1.2 तक होता है। वहीं मानक बारीक रेत के लिए 0.9 से लेकर के 0.8 तक अपनाया जाता है। नहरों की के हेड पर सीवीआर का मान अधिक माना जाता है, जबकि टेल पर इसका मान कम पाया गया है। इस टेबल में आपको सीवीआर या क्रिटिकल वेलोसिटी रेशियो अलग-अलग किस्म की सिल्ट व रेतीली मृदाओं के लिए इसका मान टेबल में दिखाई दे रहा है। जो कण मोटे हैं उनके लिए एम का मान अधिक है, जो कण बारीक या छोटे हैं उनका मान कम है। कैनेडी ने नहर के अभिकल्पन के लिए प्रवाह की औसत गति यानी मीन वेलोसिटी ऑफ फ्लो ज्ञात करने के लिए कटर समीकरण का उपयोग किया। कटर समीकरण आपको स्लाइड में दिखाई दे रहा है, जहां कटर का समीकरण में जो सी का मान है वह काफ़ी लंबा चौड़ा है, याद रखने योग्य है। यहाँ पर जो कैपिटल एस है वो अनुलंब ढाल है, स्मॉल एन रुक्षता गुणांक या रगोसिटी कोएफिशिएंट है और कैपिटल आर हाइड्रोलिक औसत गहराई है। कैनेडी के सिद्धांत में बी बाई डी रेशियो 3.5 से लेकर के 12 तक का माना गया है और जो रगोसिटी या रुक्षता गुणांक है वह अनलाइंड अर्दन कैनाल यानी बिना लाइन किए हुए मिट्टी के चैनल के लिए माना गया है। आइए एक उदाहरण करके देखते हैं जहां पर हम कैनेडी के सिद्धांत से एक नहर के अभिकल्पन की गणनाएं करेंगे, जहां पे हमें नहर का डिस्चार्ज एरिया इत्यादि निकालना है। उसके लिए आइए एक उदाहरण देखते हैं। जैसा कि एक IRRIGATION कैनाल डिजाइन करने के लिए प्रश्न में दिया गया है, जहां पे फुल सप्लाई डिस्चार्ज 6 क्यूमेक दिया गया है, यानी 6 मीटर क्यूब प्रति second. Rugosity coefficient small N 0.0225 है, सी वी आर यानी स्मॉल एम 1 के बराबर है और बेड स्लोप यानी अनुलंब ढाल वन बाई फाइव थाउजेंड है। आवश्यक डाटा हमें स्वयं मानना पड़ेगा। तो इसमें कई ट्रायल लिए जाते हैं, जहां पे सर्वप्रथम फुल सप्लाई डेप्थ यानी कैपिटल डी हमें मानना पड़ता है। नहर की गहराई या कैपिटल डी का मान लगभग 1 मीटर से 2 मीटर तक एज्यूम किया जाता है। तो इस उदाहरण में कैपिटल डी का मान 1.5 माना गया है। क्रिटिकल वेलोसिटी का समीकरण उपयोग करिए, जहां पे क्रिटिकल वेलोसिटी वी ओ बराबर 0.54 एम इंटू डी की पावर 0.64 है। यहाँ पर एम व डी का मान पुट करके, जैसा कि प्रश्न में दिया गया है, क्रिटिकल वेलोसिटी का मान निकाल लिया जाता है।
डिस्चार्ज का समीकरण हमें मालूम है कैपिटल क्यू बराबर ए इंटू we. इस समीकरण में जो हमारी वी है वह क्रिटिकल वेलोसिटी का मान जो हमने अभी निकाला है उसका प्रयोग करते हुए हम ए का मान निकालेंगे, क्योंकि कैपिटल क्यू हमें प्रश्न में पहले से ही दिया हुआ है। कैपिटल क्यू 6 क्यूमेक दिया गया है और क्रिटिकल वेलोसिटी का मान हमें 0.707 प्राप्त हुआ है। उसके आधार पर कैपिटल ए हमें 8.49 मीटर स्क्वायर प्राप्त होगा। अब चूंकि जो नहर का कैनाल सेक्शन होता है वो समलंबाकार होता है, उसके आधार पर उसका सूत्र इस्तेमाल करके हम लोग अपने एरिया का मान बिठाएंगे। यहां पर डी हमने पहले से ही निकाल रखा है जो माना गया है। समलंबाकार में प्राय जो साइड की जो ढाल होती है वो लगभग एक बटा आधी मानी जाती है, वन is to half लिया जाता है। उसको इस्तेमाल करते हुए ए बराबर B D plus D square by two वाला समीकरण इस्तेमाल करके हम लोग बी का मान यानी समलंब में आधार की चौड़ाई का मान ज्ञात करेंगे। डी हमें पहले से ज्ञात है जो हमने माना है 1.5, वो इस सूत्र में पुट करके हमें बी प्राप्त हुआ है 4.16 मीटर। इसकी सहायता से हम लोग वेटेड पैरामीटर, पैरामीटर जिसका सूत्र है कैपिटल पी बराबर B plus D under root five, इसका उपयोग करके हम लोग वेटेड पैरामीटर का मान भी निकाल लेंगे। अब हम जानते हैं हाइड्रोलिक मीन डेप्थ यानी कैपिटल आर होता है कैपिटल ए बटे में पी यानी एरिया ऑफ चैनल सेक्शन बटे में वेटेड पैरामीटर। इस अनुपात के आधार पर हाइड्रोलिक मीन डेप्थ हमें प्राप्त होगा 1। यही विधि कैनेडी की नहर के अभिकल्पन की विधि है।
इसी प्रकार हम अन्य डेप्थ के लिए यानी सेकंड ट्रायल भी या और भी ट्रायल कर सकते हैं, जहां पर डी का मान हम लोग पुनः चेंज कर लेते हैं। चेंज करते हुए हम डेढ़ के बजाय सवा मीटर लेकर के फिर से वही गणनाएं करके हम लोग पुनः इसी प्रक्रिया को दोहराते हैं। हाइड्रोलिक मीन डेप्थ निकालने के बाद में हम लोग इन चीज़ों का इस्तेमाल करके कटर की समीकरण में चलते हैं, जहां पर हम लोग हाइड्रोलिक अपनी ये औसत गति का मान निकालेंगे, यानी मीन वेलोसिटी का मान निकालेंगे, जहां कटर कटर के सूत्र में इन सभी चीज़ों का प्रयोग करते हुए वी का मान निकाला जाएगा। कटर के दिखाए गए समीकरण में सी का मान हम लोग जो निकाला है वो आया है चवालीस पॉइंट चार नौ। सी का मान कटर के सूत्र में पुट करने के बाद में हमने औसत मीन वेलोसिटी का मान जो निकाला है वो निकला है जीरो पॉइंट छः दो नौ। सी वी आर का मान इसमें एक से कम आया है, क्योंकि क्रांतिक गति बटे में को जो अनुपात निकला है वो जीरो पॉइंट आठ आठ नौ है, जो कि एक से कम है, यानी चैनल में सिल्टिंग होगी तो हमारी डिज़ाइन सेटिस्फैक्ट्री नहीं है। इसीलिए हमें पुनः फुल सप्लाई डेप्थ का नया मान एज्यूम करके फिर से ट्रायल करना पड़ेगा। आइए अगले ट्रायल में चलते हैं ताकि हमें सीवीआर का मान एक लाना है। हम फिर से कैपिटल डी का मान एज्यूम करते हैं और पुनः इन्हीं गणनाओं को दोहराते हैं। क्रांतिक गति का मान निकाल करके ए और पी और आर का मान निकाल करके पुनः औसत गति का मान निकाल करके सी के साथ में तुलना करते हैं। इस बार गणना में सीवीआर का मान लगभग एक के बराबर आ रहा है, तो ये डिज़ाइन हमारे लिए मान्य है। इस प्रकार से हमने कैनेडी के सिद्धांत से नहर का अभिकल्पन की विधि को समझाया है। कैनेडी के सिद्धांत में भी खामियां थी। आइए उन खामियों के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। कैनेडी ने बी बाई डी अनुपात को कोई महत्व नहीं दिया, जो कि काफी उपयोगी सिद्ध होता है समीकरण में, गणनाओं में। सिल्ट ग्रेड और सिल्ट भार का उसने अपने सिद्धांत में कोई उल्लेख नहीं किया है। कैनेडी ने अनुलंब ढाल के लिए कोई समीकरण नहीं दी। कैनेडी ने औसत प्रवाह गति ज्ञात करने के लिए कटर समीकरण का उपयोग किया था। इसी कारण से इस समीकरण की परिसीमाएं भी सिद्धांत में शामिल हो गई हैं। कैनेडी द्वारा प्राप्त की गई रिजीम केवल औसत रिजीम अवस्था होती है। पानी में सिल्ट की सांद्रता का प्रभाव कैनेडी ने केवल एक गुणांक यानी एम से लगा दिया था, लेकिन वास्तव में इतना आसान नहीं है। आइए अब लेसी के सिद्धांत के बारे में जानते हैं। किसी भी नहर के अपने माप यानी चौड़ाई, गहराई और अनुलंब ढाल किसी भी निसरण और सिल्ट भार के अनुसार अपने आप प्राकृतिक रूप से निश्चित होते हैं। लेसी ने अपने सिद्धांत में इसी मान्यता को अपनाया है। इसके पहले लेसी का सिद्धांत का वर्णन करें, कुछ आवश्यक परिभाषाएं हम जान लेते हैं, जैसे कि रिजीम चैनल। यदि एक नहर ऐसे असीमित असंरचक जलोढ़ में बहती है जिस तरह की जलोढ़ नहर के पानी में सिल्ट के रूप में है और नहर के पानी में सिल्ट ग्रेड और सिल्ट भार स्थायी है, तो नहर रिजीम में होती है, यानी ना तो सिल्ट बैठ रही है और ना ही वो सिल्ट काट रही है किनारों को इत्यादि को। सिल्ट ग्रेड का सिल्ट कणों के औसत व्यास से मतलब नहीं है, बल्कि इसका मतलब छोटे और बड़े कणों के विभिन्न मापों के कणों के वितरण से है।
रिजीम चैनल में सिल्ट भार स्थायी रहता है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है तथा उनसे कैनालों से बहने वाला डिस्चार्ज या निसरण भी कांस्टेंट रहता है। ये एक रिजीम अवस्था है। नहर के रिजीम में आने के लिए यह आवश्यक है कि नहर के किनारे व तल इतने आसक्त हों कि वह स्वतंत्रता पूर्वक अपने अनुप्रस्थ खंड का चयन कर सकें। जब नहर में अपना अनुप्रस्थ खंड को रिजीम में कर लिया है, लेकिन अभी अनुलंब ढाल रिजीम ढाल नहीं हुई है, तो इस अवस्था को चैनल की प्रारंभिक रिजीम अवस्था कहते हैं। स्थायी रिजीम अवस्था के लिए जब नदी का अनुप्रस्थ खंड व अनुलंब ढाल दोनों ही रिजीम में आ जाते हैं तो चैनल स्थायी रिजीम में होता है। यदि नहर गलत खंड व ढाल में बनी है तो पहले पहल तो वह स्कावरिंग यानी कटाई या सिल्टिंग करके खंड को रिजीम में लाती है, उसके बाद में अनुलंब ढाल रिजीम में आती है। रिजीम के लिए आवश्यक परिस्थितियां उपरोक्त बातों से ये स्पष्ट होता है कि सिल्ट ग्रेड और सिल्ट भार स्थायी रहना चाहिए, निसरण स्थायी रहना चाहिए, नहर के किनारे व तल में स्कावरिंग या सिल्टिंग की स्वतंत्रता होनी चाहिए। यदि नहर तंग बनी है तो पानी की गति अधिक हो तो नहर में स्क्वारिंग हो, होती है, स्क्वारिंग यानी कटाई होती है जब तक कि स्थायी रिजीम स्थापित ना हो। इस तरह यदि नहर का खंड आवश्यकता से बड़ा है तथा अनुलंब ढाल कम है तो नहर में सिल्टिंग होती है जब तक कि स्थायी रिजीम स्थापित ना हो जाता है। कैनेडी की तरह लेसी ने भी माना कि ऊर्ध्वाधर एडीज के बल से ही सिल्ट पानी में निलंबित रहती है। लेसी के अनुसार नहर के तल के साथ साथ पार्श्व किनारों के सतह पर 90 डिग्री पर एडीज उत्पन्न होते हैं, इसलिए पार्श्व किनारों की सतह से उत्पन्न होने वाले एडीज भी सिल्ट के पानी में निलंबित रखने में मदद करते हैं। इसलिए लेसी के अनुसार हाइड्रोलिक औसत गहराई यानी कैपिटल आर परिवर्तनशील है, क्योंकि लेसी के अनुसार रिजीम चैनल का अनुप्रस्थ खंड अर्ध दीर्घवृत्ताकारी होता है, इसलिए आर या आर या एचएमडी में परिवर्तनशील है मानना सही है। लेसी के अनुसार कैनेडी की रिजीम चैनल केवल प्रारंभिक रिजीम ही थी, स्थायी रिजीम नहीं।
लेसी ने अपने सिद्धांत में सिल्ट फैक्टर को इंट्रोड्यूस करवाया, जहां सिल्ट फैक्टर का मान स्मॉल एफ से दर्शाया जाता है और वेलोसिटी में सिल्ट फैक्टर को जैसा कि स्लाइड में दिखाया गया है के अनुसार प्रयुक्त किया गया है। लेसी के अनुसार गणनाओं में जो जो भी आवश्यक सूत्र हैं इस स्लाइड में दर्शाए गए हैं। सिल्ट फैक्टर का सूत्र दिखाया गया है स्मॉल एफ बराबर 1.6 अंडर रूट डी एम, जहां पे डी कणों का आकार का माप है। कैपिटल ए चैनल का अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल है वर्ग मीटर में। Capital R hydraulic mean depth या हाइड्रोलिक औसत गहराई और कैपिटल एस अनुलंब ढाल है। स्लाइड के दिखाए गए सूत्रों के अनुसार ही समीकरणों का उपयोग करके लेसी के सिद्धांत के अनुसार कैनाल के सेक्शन का अभिकल्पन किया जाता है। आइए एक उदाहरण देख लेते हैं। उदाहरण के अनुसार design a irrigation channel section with full supply discharge 10 cumecs यानी 10 मीटर क्यूब प्रति सेकंड। सिल्ट पार्टिकल्स का साइज दिया हुआ है 0.33 एम एम। चैनल सेक्शन का side slope one is to two है। अब लेसी के सूत्रों के अनुसार हमें ए, पी और आर का मान समीकरणों से निकालना है। तो सब सर्वप्रथम हम लोग सिल्ट फैक्टर या सिल्ट गुणांक का मान निकाल लेते हैं। स्मॉल एफ के सूत्र में mean diameter of silt particle का इस्तेमाल करके एफ का मान एक आया है। अब इस एफ का इस्तेमाल करते करके प्रवाह गति यानी कैपिटल वी का मान निकाल लेते हैं जो 0.64 मीटर प्रति सेकंड आया है। डिस्चार्ज हमें 10 क्यूमेक्स दिया गया है, उसके आधार पर capital Q equals to A V का सूत्र का इस्तेमाल करके हम लोग एरिया का मान यानी कैपिटल ए का मान निकाल लेते हैं जो 15.16 आया है।
वेटेड पेरीमीटर का सूत्र का इस्तेमाल करके कैपिटल पी का मान निकाला जा सकता है, जो कि 15.02 मीटर आया है। अब कैपिटल आर का मान निकालना है। ये सभी सूत्र पिछली स्लाइड में आपको दर्शाए गए हैं, उन्हीं सूत्रों का उपयोग किया गया है यहाँ पर, जहाँ पे क्यू, पी और आर इन्हीं सूत्रों के आधार पर निकाले गए हैं। सरल है ये सूत्र याद रख करके हम आसानी से अभिकल्पन कर सकते हैं। इसी प्रकार से साइड्स अनुलंब ढाल का मान भी हम लोग पिछली स्लाइड के सूत्रों के हिसाब से निकाल सकते हैं। कैपिटल ए का मान निकलने से हम लोग कैपिटल ए का जो सूत्र हाइड्रोलिक चैनल के लिए जो सूत्र होता है B D plus D square by two के आधार पर हम लोग बी का मान भी निकाल सकते हैं। चूंकि ए और पी हमें पहले से प्राप्त है तो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन का समीकरण बनेगा, जहां पर जिसको सॉल्व करने के आधार सहायता से हम लोग बी और डी का मान निकाल सकते हैं। इस तरह से लेसी के सिद्धांत के अनुसार हम लोगों ने एक उदाहरण किया है अभी। लेसी के सिद्धांत की कमियां। लेसी के सिद्धांत में सिल्ट ग्रेड और सिल्ट भार की उचित परिभाषा नहीं दी गई है। सिल्ट के कणों का माप पूरी नहर के में एक ही नहीं रहता है, वो बदलता रहता है। हेड पर व टेल एंड पर अलग अलग आकार के कण मिलते हैं, इसीलिए ये सिद्धांत प्रभावी रूप से सिल्ट कणों के आकार के या सिल्ट फैक्टर के हिसाब से सही व्यक्त नहीं हो पाता है।
सिद्धांत से यह मालूम नहीं होता है कि एलुवियल चैनल या जलोढ़ चैनल के लक्षण कौन सी कौन सी चीज के द्वारा नियंत्रित होते हैं। विभिन्न समीकरणें एक एफ के एक सिल्ट फैक्टर के अनुसार ज्ञात किए गए हैं, पर एक ही गुणांक पर निर्भर रहना उचित नहीं है। वास्तविक रिजीम चैनल कृत्रिम रिजीम चैनल पर निर्धारित नहीं किया जा सकता है। लेसी ने अपने सिद्धांत में यह माना है कि नहर एलुवियल मिट्टी से गुजरती है और उसके किनारे व तल इतने स्वतंत्र होते हैं कि यदि रिजीम गति से थोड़ी भी गति बढ़ा दी जाए तो कटाव शुरू हो जाता है, लेकिन वास्तव में नहर के किनारे व तल स्वतंत्र नहीं होते हैं। कुछ दिन नहर चलने के बाद किनारे इतने मजबूत हो जाते हैं कि रिजीम गति से दुगनी गति भी उसमें कटाव उत्पन्न नहीं कर सकती है। वाष्पन व रिसन से जो पानी नष्ट हो जाता है, दूसरे शब्दों में कहा जाए तो पानी कम हो जाता है, उसका सिल्ट बार पर क्या प्रभाव होता है ये लेसी ने नहीं बताया है। कैनेडी व लेसी की थ्योरी में तुलना। कैनेडी के अनुसार पानी की सिल्ट ऊर्ध्वाधर एडीज के कारण निलंबित रहती है, इसलिए उसने वी और डी में संबंध स्थापित किया था। लेसी के अनुसार पानी में सिल्ट परिसीमा के 90 डिग्री पर उठने वाले एडीज के कारण निलंबित रहती है, इसीलिए उसने वी व आर में संबंध स्थापित किया था। कैनेडी ने अपनी समीकरण में एक गुणांक स्मॉल एम का उपयोग किया था ताकि चैनल की विभिन्न सिल्ट ग्रेडों के लिए इन्हें उपयुक्त बनाया जा सके, लेकिन उसने एम का मान ज्ञात करने के लिए कोई विधि नहीं बताई, जबकि लेसी ने अपने समीकरण में गुणांक स्मॉल एफ का उपयोग किया तथा एफ का मान ज्ञात करने के लिए लेसी ने समीकरण भी दी, यानी स्मॉल एफ का सूत्र भी दिया। कैनेडी ने औसत प्रवाह वेग ज्ञात करने के लिए कटर का सूत्र का उपयोग किया था, जिसमें रुक्षता गुणांक एन का मान माना जाता है। लेसी ने प्रवाह वेग में अपना अलग ही सूत्र दिया और इंजीनियर को नहर के अभिकल्पन में कुछ कल्पना करने की आवश्यकता नहीं होती है।
कैनेडी ने अनुलंब ढाल के लिए समीकरण नहीं दी, लेसी ने अनुलंब ढाल के लिए निश्चित सूत्र दिया है। कैनेडी के अनुसार जिस चैनल खंड में ना सिल्टिंग होती है ना ही कटाव होता है वह रिजीम चैनल होती है। वहीं लेसी के अनुसार रिजीम चैनल की शक्ल अर्ध दीर्घ वृत्ताकार होती है, क्योंकि चैनल हमेशा समलंबाकार खंड में ही होती है, इसलिए वह चैनल कभी फाइनल रिजीम में नहीं आ सकती है। लेसी सिद्धांत में कोई परीक्षण या ट्रायल नहीं करनी होती, जबकि कैनेडी के अनुसार अभिकल्पन के लिए कई परीक्षण या ट्रायल करने होते हैं। दोनों सिद्धांत का मूल संकल्पन एक ही है, दोनों ही कहते हैं कि पानी में एडी के कारण ही सिल्ट निलंबित रहती है। इसी के साथ आज कैनाल का टॉपिक यहीं समाप्त होता है।